अले ले बेचारी। भाई मुझे तो देखकर ना बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ कि भाई भाभी ने मिलकर बेचारी के साथ ऐसा किया। ओ my God, ये है इनके हम साथ साथ हैं वाले रिश्ते, ये है इनका अपनेपन का प्यार, ये है इनका कंटेंट क्रिएट करने का तरीका क्या है। आइए बताते हैं पूरी बात। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। CHALU Appi अपना व्लॉग लेकर आ गई है, वो भी आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। हालांकि इतना देर वो करती ही नहीं है, जबकि भाई भाभी के दो दो व्लॉग आ गए और CHALU Appi का एक भी व्लॉग नहीं आया। भाई क्यों नहीं आया? क्यों? क्योंकि भाई भाभी ने कंटेंट शूट करने ही नहीं दिया। अब भाई इतना खर्चा कर रहे हैं तो सारे कंटेंट पे उन्हीं का ही तो हक है। और पर डे व्लॉग आ रहे हैं और CHALU Appi तीन दिन से गायब है। बेचारी को एटलीस्ट क्या करना पड़ा कि जो पूरा एक व्लॉग का कंटेंट था उसको वॉइस ओवर में फास्ट फास्ट करके video को निकाल कर दिखाना पड़ा। अब क्योंकि यूज्ड कंटेंट का क्या ही वो निकाल के दिखा देती और क्या ही दिखा देती, फिर लोग वही कमेंट करते अरे ये तो हम देख चुके थे, ये तो हम भाई के में देख चुके थे, और वो भी दो दो व्लॉग में, एक में नहीं दो दो व्लॉग में। अब क्या ही शूट करती बेचारी। अब देखो सारी मंडली एक ही जगह, तीन तीन व्लॉगर, तीन नहीं एक्चुअली पाँच पाँच व्लॉगर, पाँच व्लॉगर कैसे पूछो पूछो पूछो। तो तीन तो यही हो गए भाई, इनके भाई भाभी और हमारी CHALU Appi, और दो व्लॉगर वो हैं जो इनके चंगू मंगू हैं, यानी कि इनके जो एडिटर हैं, वो भी तो अपना कंटेंट शूट करते हैं, इसलिए तो वो सब जगह साथ साथ जाते रहते हैं और इनका भी शूट करते रहते हैं और बीच बीच में अपने भी शूट कर लेते हैं। तो जो भी वहाँ पे हो रहा होता है उसको घुमा फिरा के घुमा फिरा के आपको सबके व्लॉग में देखने के लिए मिल जाएगा। अब बेचारी करती क्या ना करती, तो CHALU Appi ने क्या किया कि पूरे एक व्लॉग का जो कंटेंट है उसको पूरे को फास्ट फास्ट चला के और उसमें वॉइस ओवर कर दिया। और भाई मुझे वहाँ पे बहुत हंसी आई कि फाइनली मैंने भी सोचा कि मैं भी झूले में बैठकर तो देखूं, और फाइनली मेरे बैठने से झूला नहीं टूटा। ओ my God, तुमने अच्छा ये तुमने आठ दस दिन से जो तुमने मीठा खाना बंद करा है उससे जो तुम्हारा दस बारह किलो वेट कम हो गया है ना, इसकी वजह से झूला नहीं टूटा। ओ समझ गई समझ गई, लगे रहो CHALU Appi. और देखो जब झूले की बात बता रही थी तब चाय पी रही थी बैठ के, और तुरंत ही अगले सीन में दिखा दिया। और फिर फाइनली बैठ के हमने ग्रीन टी पी। मैं कोशिश कर रही हूँ यहाँ पर भी मेरी डाइट टूटे ना। वहाँ CHALU Appi दिमाग तो बहुत लगाती हो लेकिन इतना है नहीं आपके अंदर। और मैं यहाँ योगा कर रही थी और ये सब पता नहीं क्यों हंस रहे थे मुझे देखकर, क्योंकि तुम बड़ी अजीब लगती हो इसलिए हंसते हैं सब। और ये आईपीएल क्यों आ जाते हैं भाई साहब, किसी क्रिकेटर लवर से पूछ कर देखो, हर कोई आपके जमाई राजा नहीं है, ओह सॉरी सॉरी घर दामाद नहीं है, ओह सॉरी सॉरी घर जमाई नहीं है जो आपकी हर बात को बर्दाश्त कर लेंगे। आपको पक्का सच्चा सुनने को मिलेगा, जरा किसी को कहकर तो देखो आईपीएल क्यों आते हैं। आजकल पिज़्ज़ा पारा में बहुत ही ज़्यादा प्यार है, ये इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, क्योंकि ये किसी का अच्छा होता है वो तो देख ही नहीं सकती ना, किसी का कुछ अच्छा होता है ना। अब जैसे उस लड़की को शहर को सब अच्छा अच्छा बोल रहे हैं तो भाई उस साहब उसके लिए इतनी चीज़ें हर्डल इकट्ठे कर दिए वहाँ पर कि लोग ऐसे कहेंगे लोग वैसे कहेंगे, बेचारी की पूरी की पूरी इज्जत जो है ना सब मिट्टी में मिलाकर रख दी है। अब वो स्कूल जाएगी तो उसकी भी तो खुद अपनी खुद इज्जत है ना अपने दोस्तों के सामने। अब वही दोस्त उससे क्या सवाल पूछेंगी, कैसे बोलेंगी, इस बात का नहीं सोचा CHALU Appi ने। और यहाँ हम खाना खा रहे थे और भरम दादा हमें खाना परोस रहे थे और यहाँ पे हम इसके साथ खेल रहे थे और यहाँ पे प्यारा डोगू भी आया था। डोगू रियली, मतलब कुछ भी कुछ भी। एक बात मुझे समझ में नहीं आती है, सारे पेड प्रमोशन आके यहाँ पे इसमें छुट्टियों के दिनों में क्यों होते हैं? मतलब यहाँ पर भी इनको चैन नहीं है। लोग छुट्टियाँ बिताने इसलिए जाते हैं जिससे कि अपने काम से रिलैक्स हो सके हो सके और अपना जो डेली लाइफ रूटीन है उससे जो एग्जॉस्ट हो जाते हैं उससे थोड़ा सा उनको आराम मिल सके और माइंड फ्रेश हो सके। लेकिन इनका तो दोनों भाई बहनों का भी यही है और इवन भाभी का भी यही है। अब भाभी भी तो प्रोएक्टिव हो गई है, तो उनका क्या फंडा है कि भाई इतने सारे पैसे खर्च कर रहे हैं तो क्यों ना उससे दुगना तिगना कमाया जाए। तो इनकी जो भी प्लानिंग है ना ये यहाँ पे छुट्टियाँ बिताने की, ये कोई प्लानिंग रिलैक्स होने की नहीं है। ना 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 ना, ये गलतफहमी मत पालना, ये तो पैसे कमाने का ज़रिया है। जैसे पैसे कमाने के लिए बहन की शादी की थी ना, तो वो पैसे कमाने का ज़रिया था, वो एक जिम्मेदारी निभाने वाली बात नहीं थी। और फिर बज गए थे बारह और हमने पापा का बर्थडे ब्रिंगिंग किया और सारा का सारा लोग बैठ के हमने केक काटे। और ये भी बता दो कि हमने जो है दो केक शुगर फ्री काटे थे, क्योंकि भाई भाभी ने हमारे लिए इंतज़ाम किया हुआ था दो शुगर फ्री केक का। हम तो डाइट कर रहे हैं फ्रेंड्स, ओ डाइट नहीं, डाइट का नाटक कर रहे हैं फ्रेंड्स। फिर चाहे हम मीठी चाय भी पी लेते हैं और शुगर फ्री के बहाने से मिठाई भी खा लेते हैं। देखो भाई कंटेंट के नाम पे क्या करें, सारा कंटेंट तो भाई भाभी ले लिया। अब मैं क्या कर सकती हूँ, मैं वही कर सकती हूँ जो मैं अभी तक करती आ रही हूँ। तो चलो भाई मैं भाई भाभी के कंटेंट से कुछ डिफरेंट करती हूँ जिससे कि मेरे पे व्यूज़ आए और मेरे एक अलग तरीके से दिखाई दे मेरा व्लॉग। तो चलो मैं प्रैंक करती हूँ। अब प्रैंक क्या करती हूँ, प्रैंक के नाम पे क्या किया है, एक फ़ोन में हॉरर टोन लगा दी, यानी कि एक हॉरर रिंग टोन लगा दी, जिससे कि दूसरे फ़ोन से जब उस नंबर पर कॉल किया जाएगा तो वो आवाज़ बजेगी। और जहाँ पर वो सारी की सारी सारी की सारी फीमेल मंडली बैठी हुई थी, यानी कि अम्मी, खाला, नानी, वो सब बतिया रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि जब वो लोग शांत हो जाएंगे तब हम कॉल करेंगे और वो बजेंगे। लेकिन बेचारी रिएक्ट उसको निकालना यानी कि उसका रिएक्शन लेना तो भूल ही गई, बेचारी को वो कंटेंट मिला ही नहीं। और अम्मी और खालाओं ने इतना शोर मचा दिया कि भाई भी उतर कर आ गए, सारी पब्लिक इकट्ठी हो गई और हो गया बेचारी का पचका। गाइस देखो प्रैंक के नाम पे बच्चों से झूठ बोलना सिखा रही है वो। जब वो पकड़े गए थे तो फारा कैसे गई थी, नहीं अम्मी हमने तो फ़ोन बैग में रखा था। अरे भाई जब आप पकड़े गए थे और ये भी आपकी अम्मी ने पहचान भी लिया था कि ये फ़ोन आपका अपना है, और उसके बावजूद भी झूठ बोलने की ज़रूरत पड़ गई कि नहीं हमने तो बैग में रखा था, वहाँ रखा था। और वो बेचारी सहर, वो लिटरली जितने अपने अब्बा को इतना प्यार करती है, अपने अब्बा की कसम खा गई, जबकि वो भी इस प्रैंक में शामिल थी, उसको भी पता था कि ये क्या प्रैंक होने वाला है। मतलब इतना झूठ और ये सारी चीज़ें ऐसे दिखाने के लिए अब्बा की कसम खाने तक मजबूर कर दिया उसको। सारी प्लानिंग हो रही थी उस दौरान सहर भी वहाँ पर थी और वो भी पूरी प्लानिंग में शामिल थी कि क्या प्लानिंग की गई है, कैसे प्रैंक करना है, क्या क्या करना है। उसके बावजूद भी उसने अब्बा की कसम खा ली। एटलीस्ट वो चुप रह सकती थी, कसम नहीं खाती, ये बोलती कि हाँ हम ये सब प्रैंक कर रहे थे आप पर, कि वहाँ पे सबसे कच्चा पापड़ पक्का पापड़ कहलवा रही है दिमाग बहलाने के लिए, जिससे कि उनको शक ना हो कि हमने मोबाइल कब में को छुपाया हो। देखो जब वो नाजा खाला बोल रही है ना, पीछे से जाके वो देखो जनाब टू पॉइंट ओ झुक कर वहाँ पे फ़ोन छुपा रहा है वहाँ पे, ताकि आवाज़ आए और ये सब हो। देखो भाई अब क्या करे, पैसा कमाने के लिए झूठ बुलवाना पड़ता है, बच्चों से भी झूठ बुलवाना पड़ता है, झूठी माँ बाप की कसम खिलाने पड़ती है। ये सिखा रही है इन बच्चों को। और फ़ायदा किसका? CHALU Appi का। नोट कौन छापेगा? CHALU Appi. और झूठ कौन बोल रहा है? बच्चे। और प्लान की हो गए टाई टाई फिश। कह रही है अम्मा बिना दुपट्टे के देखो खड़ी हुई है और अब बिना दुपट्टे के अम्मा को शूट कर रही हैं और कह रही हैं अम्मा दरवाज़ा वो पर्दा खोल के खिड़की में से कह रही है ओए, थप्पड़ दिखा के कह रही है जा रही है कि नहीं जा रही है क्या बताऊं तुम्हें। मतलब अम्मा देखो कितनी धाकड़ है भाई साहब, अम्मा के भी बहुत किस्से हैं, जब वक्त आएगा तब वो भी हम आपको आपके साथ शेयर करेंगे। तो धाकड़ है पूरी अम्मा, पहले तो अम्मा ही है इस पूरी गैंग की लीडर, जिन्होंने ये इनकी जो जितनी भी आने वाली जनरेशन है उनको सबको ट्रेंड किया हुआ है ढीठ बनने पर, क्योंकि अम्मी को पता लग गया है कि चालू का प्रैंक शूट हो रहा है, क्योंकि भाई के तो कैमरामैन है नहीं, चालू का ही कैमरामैन है। तो अम्मा अम्मी आ गई है पूरे फॉर्म में, हमें इतना डर लग गया था, हमें इतने पसीने छूट रहे थे, हम इतना डर गए थे कि ऐसी डरावनी आवाज़ आ रही थी। मतलब पूरा का पूरा स्क्रिप्टेड है, साफ समझ में आ रहा है। जबकि डॉक्टर खाला जो है वो पहले ही बता चुकी है फ़ोन यहाँ पे रखा है। नाजा खाला कह रही है कि फ़ोन में रिंगटोन लगा दी थी, रिंगटोन तो वो ऑलरेडी बोल चुकी थी पहले ही, चले गए। और भाई के बाद पे सब पूछा जा रहा है किसने करा था ये, हमें बताओ किसने करा था। तो कह रही है अब्बा कसम हमें नहीं पता। भाई साहब बच्चों से क्या झूठ बुलवा रही है, सीधा सीधा बोल देती ना, जब तुमने नहीं किया, किया कराया तो CHALU Appi का था ना, तो सीधा CHALU Appi को ही बोल देना चाहिए था। देखो सही, सब पे किसी पे इल्ज़ाम ना लगा के सीधा उस लड़की पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। मतलब जो बाजा खाला है ना, ये कोई कम नहीं है, कोई माँ वाँ नहीं है इनकी, ये पूरी उनसे जो है ना दुश्मनी निकालती हैं। तो वो देखो जब तक आवाज़ नहीं आई थी, क्योंकि बाजा खाला पे था कैमरा, जब कैमरा जैसे घूमा तो कसम किसने खाई है पता? सहर ने खाई है अपने अब्बा की कसम। अब्बा कसम हमने नहीं लगाया। और देखो वो बराबर में फारा बैठी हुई है, बराबर में च-, वो जो हम इनके घर जमाई बैठे हुए हैं वो हंस रहे, कहते हैं हे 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 कसम मत खाओ, कसम मत खाओ, क्योंकि उनको सबको पता है कि क्योंकि सबकी मिली भगत थी और CHALU Appi सरदार थी और उन्होंने सबने मिलकर ये सारा काम किया था, तो पता तो था उसको भी सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी अब्बा की कसम खा ली। क्यों? क्योंकि उस पर इल्ज़ाम लगाया गया था इसलिए। अब देखो फनी भाई ने वहाँ पे बजा के दिखा दिया, तो अम्मी देखो कितनी नौटंकी हो, my God, ये सचमुच में बड़ों से ही सीख रहे हैं इनके यहाँ सारे छोटे जितने भी है ना, पहले उनकी बच्चे और फिर उनकी जो और बच्चे पाल रहे हैं वो बच्चे भी सब नौटंकी कहीं से आ रही है, समझ में आ गया स्रोत कहाँ से है।
ऐसे कान पे हाथ लगा के कितना डर लग रहा है। जब पता चल गया है, ऑलरेडी पता था पहले से ही, फिर और भी ज़्यादा पता चल गया कि मोबाइल पे रिंगटोन है, तो भाई उसमें इतना डरने की और ओवर एक्टिंग करने की क्या ज़रूरत है। बच्चों से पूछ रही है क्यों लेट उठे जब नौ बजे उठने का प्लान था। अच्छा भाई तुम रात भर तो ढंग से सोने ना दो बच्चों को, तीन तीन बजे तक तुम जगा के रखते हो। तो वो कह रही है तीन तीन अलार्म लगाए थे, आँख नहीं खुली। भाई साहब जब देर से सोएंगे तो कहाँ से आंखें खुल जाएंगी, नींद भी तो पूरी होनी चाहिए ना। फिर दूसरा जब देर से सोते तो गहरी नींद आती है ना। अब तुम्हें तो आदत है रात तक जागने की, देर तक उठने की, तो तुम दूसरे पे कैसे पाबंदी लगा सकते हो भाई। और देखो खुद शूट कर रही है, अब उस लड़की को भी नहीं छोड़ी, मतलब यहाँ तो पिज़्ज़ा और फनी को तो छोड़ दो, अब वो तो खैर है ही इसके परमानेंट कैमरामैन, लेकिन अब उस लड़की का भी ले लिया, यानी कि उसको ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि मुदाहा जाके मैं उससे शूट करा सकूँ। देखो एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, प्लीज़ स्क्रीन की तरफ ध्यान दीजिए। सामने से खड़े होकर पक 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 कर रही है तो शीशे में शहर दिखाई दे रही है, वही वाला नाइट सूट पहन के जो CHALU Appi ने उनको दे दिया था ना, इनकी मैडम का नाइट सूट जो इतना ढीला आ रहा था, उसको एटलीस्ट उसकी फिटिंग ही करा दी गई होती, बच्ची इतनी पतली सी है तो। भी इंस्टाग्राम का काम चल रहा है, रील बनानी थी, वो सूट पहनना था, और फिर देखो ये सूट पहनेगी, फ़ोटो शोटो शूट करवाएगी, सारे बच्चों को अपने साथ धूप दोपहरी में लगा रखे हैं, और उसके बावजूद फिर वापस से जो सूट अभी पहन रखा ना, फिर इसी सूट को फिर से वापस पहन लेगी। और ये जो सूट हरे रंग का पहन रखा है ना, लगता है अम्मी और बेटी ने दोनों ने एक ही थान लेकर बनवा दिया है, लेकिन चालाकी देखो एक साथ नहीं दिखाया है। भाई ने भी शूट करा है तो उसमें अम्मी का वो सूट पहना हुआ नजर आया, और खुद ने शूट करा है तो खुद का पहना हुआ नज़र आया है। अब भाई घूमना फिरना तो सही बात है कि भाई भाभी के पैसों पे फ्री फंड में हम आ ही गए हैं यहाँ एंजॉय करने के लिए, लेकिन अपना पैसा कमाना थोड़ी ना छोड़ देंगे। तो भाई हम यहाँ पर भी पूरा का पूरा जो है अपना इनका एंजॉय करेंगे, पूरा व्यू का वसूल करेंगे, और यहाँ पे प्रमोशन भी करेंगे और अपने फेस को भी ठीक करेंगे। भले चाहे मैं उसको नहीं लगाती हूँ, मैं झूठी जाती हूँ वहाँ पे पैसा खर्च करने के लिए। और देखो अभी बिना फिल्टर का था इनका फेस, एक स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ और तुरंत ही फ़िल्टर लगा लिया, मतलब फ़िल्टर लगाते के साथ ही चेहरा बिल्कुल एकदम से अलग से हो गया है और दुनिया भर का टेंट और ये सब भी थोप लिया है। ये मॉइस्चर लेवल टेस्ट करके दिखा रही हैं, तो उस टाइम आप देखोगे ना कोई ही जो लिप्स है ना इनके कोई इतने पिंक नहीं है जैसे हर टाइम ये टिंट लगा के घूमती रहती है पिंक दिखाने के लिए। ज़बरदस्त फिल्टर लगाने के बावजूद भी चेहरा बिल्कुल धुला हुआ सा कर रखा था और इंस्टेंट असर भी कर देता है। वाह, रेड लाइट जली मतलब मॉइस्चर नहीं है। और फिर जैसे ये लगा दिया फटाफट से फिर से लगा के दिखा दिया और ग्रीन लाइट जल गई। वाह, बड़ा अच्छा असर करता है भाई। लोगों को बेवकूफ़ बनाना बंद करो। अब दिखाई दे रहा था कि कौन सा बटन दबाने से कौन सा ग्रीन आ रहा है और कौन सा बटन दबाने से रेड आ रहा है। सारा गेम कोड का ही तो है, वहाँ मेरा कोड यूज़ करना मत भूलिएगा, जिससे कि जो भी कोई बेवकूफ़ बन के ख़रीदेगा इन मैडम को घर बैठे पैसे मिल जाएंगे, उस प्रोडक्ट के भी पैसे मिल जाएंगे और प्रोडक्ट भी फ्री में मिल जाएगा। जिसको खुद तो यूज़ करती नहीं है उसको सिर्फ ये बांट ही देती है। फिर मुदाहा में जाके जैसे बांटे थे ना वो सबको, वो ऐसे ही होते हैं जो वन वन टाइम के इन्होंने यूज़ किए हुए उनकी ऐड की और फिर उसके बाद वहाँ जाके बांट दिए।
अगर आप ये समझ रहे हो कि वो सारे प्रोडक्ट ये खुद ही यूज़ करती हैं, अपने ऊपर जो अप्लाई करती हैं, तो बिल्कुल बेवकूफ़ मत बनिए। वो खुद कोई भी यूज़ नहीं करती, वो तो झूठी जाती है। लो भाई अब बता भी दिया आंटी हमने पहन लिया एक जैसा सूट, क्योंकि हमने ना साथ में ही लिया था। वो तो हमने पहले ही बता दिया था कि एक थान में से लेकर पसंद करवा के जो है सिलवा कर एक जैसा पहना भी एक जैसा ही है। कह रहे हैं भरम दादा के सब डाइट पर है और देखो क्या क्या खा रहे हैं। तो कह रही है आ मम्मी आप तो डाइट पे थी, ये कैसी डाइट है अम्मी, मतलब आँख बसते ही कर दिया काम अम्मी ने। जैसे शादियों में टांग ली थी ना, अपनी ड्रेस भी टंगवा ली थी, भाभी ने भी अपनी ड्रेस टांग ली थी, वैसे ही कुछ शूट करने की कोशिश कर रही है उसको हट पर टांगने की, लेकिन टांग नहीं रहा है। और इधर बाजा खाला बेचारी इंतज़ार कर रही है किस चीज़ के लिए कि इनका ये काम पूरा हो तो हम अपने फ़ोटो खिंचवाएं। लेकिन एक ज़रूरत है कि फ़ोटो ज़रूर दे देना, तुम देती नहीं हो, पिछले साल भी तुमने फ़ोटो खींचे थे हे हे हे, लेकिन तुमने दिए नहीं थे हे हे हे। अब भाई उसमें इतना हंसने की क्या बात थी, मैं तो चाहकर भी ज़बरदस्ती नहीं हंस पा रही, ये इतना कैसे हंस लेती है, ये टैलेंट कहाँ से आया। टीम यहाँ पर शूट कर रही है और ये हमारा स्टार और साथ साथ ये भी लगा दिया लोकल स्टार। तो कहती नहीं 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 वो वाला लोकल नहीं, मतलब यहाँ इस एरिया का लोकल। मतलब जैसे ही घूर के देखा चालू और अपी ने अपनी टेढ़ी टेढ़ी आंखों से, फनी भाई तो भाई कांप गए, ओ सॉरी सॉरी घर जमाई कांप गए। अब घर की रानी ने अगर घूर के देखा है तो घर जमाई तो कांपेंगे ही ना, और फटाक से अपना स्टेटमेंट चेंज कर दिया। पूल में जाने के लिए रेडी, और वो जो लेकर आए थे ना शॉर्ट्स, वो इसलिए तो लेकर आए थे पूल में जाने के लिए। कहते हैं हाँ हम नहाने जा रहे हैं। कहते कोई नहाने थोड़ी ना जाता है, वो तो सब इंजॉय करने जाते हैं। फ्राइज बने थे आज तुमने खाए? वो शहर कहती है नहीं, तो कहती है हम तो खा नहीं सकती, तो हम पकड़ के भी क्या कहेंगे, लो पकड़ो अपना कटोरा और खा लो। चालू अपनी कैमरे के पीछे तो सारे काम कर जाती है झूठी। चैलेंज तो करने थे हमें बहुत सारे, लेकिन हमें कोई चैलेंज समझ में नहीं आ रहा। ओह my God, कितनी बड़ी तकलीफ बेचारी, अब इस तकलीफ से कैसे निजात पाएगी। कच्चा कद्दू पक्का कद्दू कहलवाएंगे। और इनाम बता दो, पहले पाँच सौ रुपये का इनाम था, हज़ार रुपये का इनाम था, फिर बाद में वो पाँच सौ रुपये का कर दिया, क्योंकि पता है ना कि बहुत बहुत टैलेंटेड लोग इनके घर में भरे हुए हैं, अगर सभी जीत जाएंगे तो भाई फिर सबको देने ही पड़ेंगे। चालू अपनी कह रही है एक हज़ार, एक हज़ार, कह रही नहीं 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 एक हज़ार रुपये नहीं, क्योंकि ये तो घर जमाई के जेब से थोड़ी ना जा रहे हैं पैसे। लेकिन फिर भी घर जमाई को बहुत तकलीफ हो रही है कि नहीं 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 एक हज़ार नहीं, सिर्फ पाँच सौ रुपये। और फिर इनका ये जो कच्चा पापड़ पक्का पापड़ हो गया वो शुरू हो गया है, अम्मी से सबसे कहलवा के, भाई भाभी को भी शामिल करके। और देखो थंबनेल पे भाई भाभी का फ़ोटो तक लगाया है, सब एक दूसरे के नाम से फ़ोटो से फ़ोटो लगा के और उनसे सबसे अपने अपने व्यूज़ पाने की कोशिश कर रहे हैं। वो उठकर जा रही है शहर, तो कह रही नहीं तुम मत जाओ, तुम प्रैक्टिस करने जाओगी। तो उससे क्या ही फ़र्क पड़ता है, प्रैक्टिस तो वो यहाँ पे बैठे बैठे अपने जो है मन में भी कर सकती थी। चालू अपी ने इतना नहीं सोचा, ओह my God इतना दिमाग नहीं है ना चालू अपी में कि वो तो यहाँ पे बैठे बैठे भी प्रैक्टिस कर सकती थी अपने मन में बोलकर। और जब आती है चालू अपी की बारी, भाई खुद ही तो पैसे बांट रही हो और खुद ही सबसे कहलवा रही हो, तो फिर क्या ही फ़ायदा हुआ। और देखो तो सही क्या टेढ़ी टेढ़ी आंखें करके कच्चा कद्दू कच्चा कद्दू कच्चा कद्दू कच्चा कद्दू। <laughs> पागल लग रही है बिल्कुल बैठे हुए भी, जिस तरह से एक तरफ को टकटकी लगा के घूर घूर के देख रही हैं। देखो स्क्रीनशॉट लगाया, स्क्रीन की तरफ देखो। अब पाँच सौ रुपये का इनाम देकर भाई से कहलवाया जा रहा है। भाई ने बोल दिया ओ my God भाई विनर बन गए, क्योंकि भाई को तो विनर बनाना ही था, क्योंकि ये तो स्क्रिप्टेड था टोटल। भाई को विनर नहीं बनाते तो भाई भाई के नाम से व्यूज़ कैसे आते, भाई ने बोला है क्या नहीं बोला है, क्योंकि भाई की भी तो फ़ैन फॉलोइंग है ना। और फिर आ गई है भाभी मैदान में, तो भाभी ने तो भैया भाई को भी पीछे छोड़ दिया, और भाई भाभी से भी कंटेंट निकलवा ही लिया आखिरकार CHALU Appi ने। भाई भाभी ने सोचा कि हम CHALU Appi को शूट नहीं करने देंगे, हम डेली के डेली व्लॉग डालेंगे, चौदह मिनट का पंद्रह मिनट का, लेकिन हम अपलोड करेंगे। तो जब हम सारा कंटेंट शूट कर लेंगे तो चालू को क्या ही मौका मिलेगा। लेकिन चालू बड़ी चालाक, चालू ने क्या किया, क्योंकि उसका नाम ऐसे थोड़ी ना चालू पड़ा है, उसने सोचा कि चलो मैं अपने तरीके से कंटेंट निकलवा लेती हूँ और इनका ही इस्तेमाल कर लेती हूँ, अगर ये मेरा इस्तेमाल कर रहे हैं तो भाई मैं भी इनका इस्तेमाल करूँगी। और मैडम का देख लो हुलिया, मैडम ने क्या लिपस्टिक लगाई है भाई साहब, डार्क मरून कलर की जो बिल्कुल ब्लैक लग रही थी और बहुत ही अजीब और ऑकवर्ड लग रही थी। क्या कहाँ तो वो कॉम नहीं करती और कहाँ इतनी डार्क कलर की लिपस्टिक लगा कर आई हैं, तो वो तो अजीब लगेगा ही, क्योंकि इनको तो रील बनानी थी सो कॉल्ड, और उस पर इतनी लाइट डाल के जिस तरह से वो रील बनाई थी ना भाई साहब, बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा था कि पता नहीं क्या एकदम कौन सा फिल्टर यूज़ कर लिया है। और भाई साहब बच्चा भी डर गया था देखकर, ये सचमुच में मेरी वही माँ है जिसको मैं रोज़ देखता हूँ या कोई नई है ये। भाभी ने तो बड़ी शिद्दत से बोल दिया, लास्ट में आके अटक गई तो भाई खुश हो रहे थे, ओ मैं विनर, पाँच सौ रुपये का विनर, ओ my God मुझे पाँच सौ मिलेगा। और क्या कह रहे थे, कम से कम यहाँ तो मेरा हाथ उठा के कह रहे थे ये विनर है ये जनाब। मतलब विनर बनने का इतना ज़्यादा शौक है बेचारे का। तो मुझे तो ये ये गाना याद आ गया, मेरा सपना सपना ही रह गया बेचारे। मैंने बाईस चौबीस बोला है, इन्होंने तो दस बारह ही बोले हैं। तो कहते हैं कि चलो ठीक है ये ऑडियंस पे छोड़ देते हैं, हर चीज़ चालू पे तो ऑडियंस पे छोड़ने क्या रहता है, क्योंकि खुद तो काम चोर है ना, खुद को काम ना करना पड़े, खुद को डिसाइड ना करना पड़े, खुद किसी की बुरी ना बने, क्योंकि एक को जिता के एक को बुरा ना बने, तो चलो भाई ऑडियंस पे छोड़ देते हैं, क्योंकि इंगेजिंग मिलेगी, लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे। देखा कितनी चालाकी के साथ काम किया। बहुत सारे पॉइंट बाकी हैं, बहुत सारे पॉइंट लेंगे, video ज़्यादा बड़ी हो जाएगी तो मैं अपने subscriber को बिल्कुल भी बोर नहीं करना चाहूँगी। आपका और क्या है और कौन सा पॉइंट ऑफ व्यू मैंने मिस कर दिया है, कोई ऐसी चीज़ है जो मैंने मिस कर दी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अभी आधा व्लॉग ही हमने कवर किया है, आधा व्लॉग हम कवर करेंगे नेक्स्ट पॉडकास्ट में। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और हाँ, video पे कमेंट जरूर कीजिएगा और पसंद आए तो लाइक शेयर भी जरूर कीजिएगा और पहली बार आए तो subscribe जरूर कीजिएगा। Bye bye.